बारत में वर्ल्ड कप का आयोजन चौथी बार होने जा रहा है 1987 में वर्ल कप पहली बार इंग्लेंड के बाहर पाकिस्तान और भारत में खेला गया था 1996 और 2011 में भी वर्ल कप इंडियन सब कॉंटिनेंट में होस्ट हुआ पिछले सबी एडिशन्स इंडिया ने पाकिस्तान, शीलंका, बांग्नदेश के साथ यह टॉर्नमेंट होस्ट किया है लेकिन इस बार इतिहास में पहली बार यह मेगा इविंट पूरी तरह से भारत में आयोजित हो रहा है 2011 के वर्ल्ड कप में युवराज सिंग का जलवा कोई कैसे भूल सकता है इस लेफ्ट हैंडेड ओल्राउंडर ने इंडिया को अपना दूसरा ODI वर्ल्ड कप जिताने में कोई कसन नहीं छोडी लेकिन क्या आप जानते हैं ऐसा पहली बार नहीं हुआ कि एक लेफ्ट हैंडेड ओल्राउंडर ने इंडियान सब कॉंटिनेंट कंडिशन्स में खेले गए वर्ल्ड कप में एक्स्ट्रा ओर्डिनरी परफॉर्म किया बलकि हर बार ही ऐसा हुआ है 1987 में बाए हाथ के उस्टिलन कप्तान एलन बॉर्डन ने 183 रन बनाए और 6 विकेट लिये थे इसी बहतरीन प्रदेशन के दम पर 1987 में उस्ट्रेलिया ने इंगलेंड को हरा कर ट्रोफी जीती थी फिन 1996 में श्रीलंका के ओपन सनग जैसूरिया ने 221 रन बनाए और 7 विकेट भी लिये इसी परफॉर्मेंस के दम पर उन्हें प्लेयर आफ दा टॉर्नमेंट चुना गया था वही 2011 में युवराज में 362 रन बनाए थे और 7 में 15 विकेट भी लिये थे अपने माइन ब्लोइंग परफॉर्मेंस के लिए युवराज को आल राउंडर प्लेयर आफ दा टॉर्नमेंट से नवाजा गया था सब कॉंटिनेंट कंडिशन्स में सिर बाएं हाथ के खिलाडियों का ट्रेंड नहीं देखने को मिलता अगर टीम्स की ट्रेंड की बात करी जाए तो अब तक जितने भी वर्ल कप इंडियन सब कॉंटिनेंट में खेले गए हैं उन में एक एशिन टीम हर बार सेमी फाइनल में पहुँची है 1987 वर्ल कप में भारत और पाकिस्तान की टीमें सेमी फाइनल में जगा बनाने में सफल रही थी हाला कि पाकिस्तान को ऑस्ट्रेलिया और भारत को इंगलेंड के खिलाफ हार का सामना करना पड़ा था वहीं उसके बाद भारत में हुए दोनों ही वर्ल कप एशियाई टीमों ने जीते है 1996 में शीलंका ने औस्ट्रेलिया को हरा कर पहली बार ट्रोफी अपने नाम की थी वहीं 2011 में भारत ने शीलंका को हरा कर दूसरी बार वर्ल कप जीता था एक और इंटरस्टिंग ट्रेंग जो देखने को मिला है वो ये है कि पिछले तीनों ही वर्ल कप में जिस टीम के बैटर ने सबसे ज़ादा रंस बनाने वाले बैट्समन की लिस्ट में टॉप थ्री में फिनिश किया है उसमें से ही किसी टीम ने वर्ल कप जीता है 1987 में औस्ट्रेलिया के डेविड बून ने 447 रन और जौफ मार्स में 428 रन बनाए थे दोनों ही टॉर्णमेंट में सबसे ज़ादा रन बनाने वाली लिस्ट में दूसरे और तीसरे नंबर पर थे 1996 में अरविंदर डेसलवा ने शीलंका के लिए 448 रन बनाकर टॉप रन गटरस के लिस्ट में तीसरे स्थान पे थे और इसी साल उनकी टीम ने वर्ल कप जीता था वहीं 2011 में सचिन ने 482 रन बनाकर लिस्ट में दूसरे नंबर पर एंड किया था और भारत को वर्ल कप जीताने में मदद करी थी इस वीडियो में बस इतना ही अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले वर्ल कप की और खबरों के लिए जुड़े रहे एंडी टीवी स्पोर्ट से